नमस्कार साथियों, mp करंट अपडेट प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हर सप्ताह हम आपके सामने कुछ प्रश्नों को लेकर के आते हैं जो मध्य प्रदेश की आगामी परीक्षाओं में आपके लिए मददगार साबित हो सकते हैं। सामान्य तौर से ये प्रश्न करंट घटनाओं से संबंधित होते हैं, लेकिन कई बार करंट घटनाएं उतनी महत्वपूर्ण नहीं होती पिछले सप्ताहों में, इसलिए हम स्टैटिक पोर्शन से भी संबंधित प्रश्न शामिल कर लेते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज mp करंट अपडेट प्रोग्राम की पहले प्रश्न से। आपका पहला प्रश्न है, राम राजा मंदिर जिसमें हाल ही में प्राण प्रतिष्ठा की गई, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं भेड़ाघाट, ओरछा, उज्जैन या मुरैना। इसका सही उत्तर है ओरछा। इसकी थोड़ी व्याख्या देखने का प्रयास करते हैं। आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने हाल ही में घोषणा की है कि राज्य में रामलला से जुड़े स्थानों को लोकप्रिय पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित किया जाएगा और इसी क्रम में उन्होंने निवाड़ी जिले के ओरछा कस्बे में राम राजा मंदिर से प्राण प्रतिष्ठा समारोह को वर्चुअली रूप से देखा, आभासी रूप में देखा। और ये घटना इसलिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि आप जानते हैं हाल ही में 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन किया गया। राम मंदिर में जो वहां रामलला की मूर्ति स्थापित की गई उसमें प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम संपन्न हुआ और इसी के अंतर्गत ये सब घोषणाएं हो रही हैं। थोड़ा राम राजा मंदिर के बारे में जान लेते हैं। ये राम राजा मंदिर मध्य प्रदेश के ओरछा जिले में स्थित है। माफ कीजिएगा, ओरछा जिला नहीं है, ओरछा में स्थित है और एक पवित्र हिंदू तीर्थ स्थल है जहां नियमित रूप से बड़ी संख्या में श्रद्धालु आते हैं। आमतौर पर ओरछा मंदिर के नाम से इसे जाना जाता है। आमतौर पर इसे ओरछा मंदिर के नाम से जाना जाता है। जिन मूर्तियों को भव्य चतुर्भुज मंदिर में स्थापित किया जाना था उन्हें उस जमीन पर रखा गया जहां अब यह मंदिर स्थित है। लेकिन एक बार जमीन पर रखने के बाद मूर्तियां हिल नहीं पाती थी, इससे वह स्थान पवित्र हो गया और एक मंदिर का निर्माण यहाँ किया गया जहां मूर्तियां रखी गई थी। राम राजा मंदिर की जो वास्तुकला है ये उत्कृष्ट है और संगमरमर के प्रांगण और रंगीन दीवारों से सुसज्जित है। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इसकी दीवारें रंगीन है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं दूधराज, सारस क्रेन, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, उपर्युक्त में से कोई नहीं। आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश का जो राजकीय पक्षी है ये दूधराज है और इसको शाह बुलबुल के नाम से भी जाना जाता है। सारस क्रेन उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है और Indian great Indian bustard Rajasthan का राजकीय पक्षी है। इनको भी आप ध्यान में रखिएगा। दूधराज के बारे में सामान्य तथ्यों को जान लेते हैं। दूधराज पक्षी को सुल्ताना बुलबुल के नाम से भी जाना जाता है और शाह बुलबुल के नाम से भी जाना जाता है। ये इसकी सामान्य तस्वीर है, आप देख सकते हैं कि इसका जो सिर है वो चमकीला होता है और चोंच छोटी गोल और पतली गहरे नीले रंग की होती है। इनकी आंख पर भी आप देख सकते हैं किस प्रकार से गोल नीले रंग की रिंग पाई जाती है। दूधराज, दूध जैसा रंग होने के कारण ही इसे दूधराज कहा जाता है। आपका अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? इस तरह के प्रश्न भी लगातार मध्य प्रदेश आगामी परीक्षाओं में पूछे जाने की संभावना है और इसीलिए ये स्टैटिक पोर्शन के प्रश्न शामिल किए जाते हैं। आपके ऑप्शंस है राजकीय खेल से संबंधित कबड्डी, क्रिकेट, कुश्ती या मलखंब। आप जानते होंगे कि मध्य प्रदेश का बहुत ही प्रसिद्ध खेल है मलखंब, इसे मध्य प्रदेश का राजकीय खेल घोषित कर दिया गया है। और मलखंब के बारे में सामान्य तथ्य आप जान लेते हैं। मलखंब भारत का एक पारंपरिक खेल है जिसमें खिलाड़ी लकड़ी के खंभे या रस्सी के ऊपर तरह तरह के करतब दिखाते हैं। इन करतबों की एक तस्वीर आप यहाँ भी देख सकते हैं, लकड़ी के खंभे पर किस तरह से करतब दिखाए जाते हैं। 19वीं शताब्दी में पेशवा बाजीराव द्वितीय के गुरु श्री बालम भट्ट दादा देवधर ने इस विधा को एक नई पहचान प्रदान की थी और सन उन्नीस सौ अट्ठावन में पहली बार नेशनल जिम्नास्टिक चैंपियनशिप के तहत मलखंब को राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं में शामिल किया गया था। तो ये तथ्य भी आप ध्यान में रखिएगा राजकीय खेल से संबंधित। अगला प्रश्न है, सहस्त्रधारा जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? सहस्त्रधारा जलप्रपात जिसके संबंध में बात हो रही है मध्य प्रदेश में स्थित है। तो मध्य प्रदेश से बहने वाली नदी पर आपको बताना है कि किस नदी पर यह अवस्थित है। तापी, नर्मदा, सोन और चंबल। सहस्त्रधारा जलप्रपात एक उत्तराखंड में भी स्थित है और इसलिए आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है कि जो प्रश्न है ये प्रश्न मध्य प्रदेश से संबंधित है। तो सहस्त्रधारा जलप्रपात कहाँ स्थित है? तापी नदी पर, नर्मदा नदी पर, सोन नदी पर या चंबल नदी पर? इसका सही उत्तर है नर्मदा नदी पर। और इसके बारे में भी थोड़ी सी व्याख्या देखने का प्रयास करते हैं। ये बहुत ऊंचाई पर स्थित जलप्रपात नहीं है, बल्कि इसकी ऊंचाई केवल मात्र आठ मीटर के आसपास मानी जाती है और चट्टानों में आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से ये पूरी नर्मदा नदी पर फैला हुआ है। नर्मदा नदी में चट्टानों पर यह बना है और इसकी ऊंचाई ज्यादा नहीं है, लेकिन पूरी नदी पर यह फैला हुआ है। नर्मदा नदी यहाँ इस प्रकार से छोटी छोटी एक हजार धाराओं में विभक्त होकर के बहती है, ऐसा माना जाता है, और इसलिए इस जलप्रपात को सहस्त्र धारा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का विदिशा नगर किस नदी के किनारे बसा है? आपके ऑप्शंस हैं नर्मदा, चंबल, बेतवा या तापी। इसका सही उत्तर है बेतवा। बेतवा नदी के सामान्य तथ्यों को भी जानना विशेष रूप से महत्वपूर्ण है।
क्या तथ्य हैं? विदिशा शहर बेतवा नदी के कहाँ स्थित है? पूर्व में स्थित है। बेतवा नदी किसकी सहायक नदी है? यमुना की सहायक नदी है। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद के उत्तर में स्थित विंध्य श्रेणी से ये निकलती है। सामान्य तौर से रायसेन जिले से इसको माना जाता है, रायसेन जिले से निकलती है। और बेतवा और यमुना का जो संगम होता है वो उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में होता है। ये कुछ सामान्य तथ्य हैं जो आपको याद रखने चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश राज्य की किस जिले की सीमा गुजरात राज्य से नहीं लगती है? आपको बताना है गुजरात राज्य से मध्य प्रदेश राज्य के किस जिले की सीमा नहीं लगती है। आपके ऑप्शंस हैं रतलाम, झाबुआ, धार, ए और सी दोनों, यानी रतलाम और धार दोनों। इसका मध्य प्रदेश में के नक्शे में इसको देखने का प्रयास करते हैं। आप देखिए कि एक धार जिले को शामिल किया गया है, धार जिले की अवस्थिति ये है, एक झाबुआ की अवस्थिति ये है और रतलाम की अवस्थिति यहाँ पर है। तो गुजरात राज्य की सीमा ये है। तो झाबुआ और अलीराजपुर मध्य प्रदेश के दो जिले हैं जिनकी सीमा गुजरात राज्य से लगती है, धार की और रतलाम की नहीं लगती है। तो आपके जो ऑप्शन हो जाएंगे वो डी हो जाएगा, ए और सी दोनों इसके सही उत्तर होंगे। अगला प्रश्न देखने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश राज्य से लगती है? राज्य की सीमा आपको बतानी है। आपके ऑप्शन है राजस्थान, झारखंड, महाराष्ट्र या ए और सी दोनों। तो चलिए मध्य प्रदेश के नक्शे में ही देखते हैं। मध्य प्रदेश के नक्शे में आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश के उत्तर में उत्तर प्रदेश है, इसके पूर्व में छत्तीसगढ़ है, दक्षिण में महाराष्ट्र है, दक्षिण पश्चिम में गुजरात है और लगभग पश्चिम में राजस्थान राज्य लगता है और इन्हीं राज्यों की सीमा मध्य प्रदेश राज्य से लगती है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? झारखंड राज्य की सीमा नहीं लगती है, राजस्थान की लगती है और महाराष्ट्र की भी लगती है, यानी ए और सी दोनों इसके उत्तर हो जाएंगे। ये कुछ प्रश्न थे इस बार के जो प्रश्न थे ये स्टैटिक पोर्शन से ज्यादा थे और मध्य प्रदेश की आगामी परीक्षाओं में निश्चित रूप से आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। फिर से अगले सप्ताह आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।